Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 19th of March 2022. तो गाइस आज है तारीख 19 मार्च 2022 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu complete newspaper को। The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है गल्फ ऑफ तोंकिन को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which one of the following objectives is not embodied in preamble to the Constitution of India? नीचे ऑप्शन में आपको काफी सारे ऑब्जेक्टिव्स दिए गए हैं, इसमें से एक ऐसा ऑब्जेक्टिव है जो कि हमारे प्रियम्बल के अंदर मेंशन्ड नहीं है, आपको बताना है वो कौन सा है। Option A liberty of thought, option B economic liberty, option C liberty of expression या फिर option D liberty of belief. तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसा मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूं। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है मैंने आप लोगों को नीचे प्रोवाइड करवा दिया है, प्लस टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी जाकर इसको चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज इसका आंसर नहीं मिलता है तो कोई परेशान होने की जरूरत है नहीं, वीडियो के लास्ट में मैं आप लोगों को इसका करेक्ट आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का हमारा सबसे पहला आर्टिकल जो कि हमारे पेज नंबर 1 के ऊपर मेंशन्ड देखने को मिलेगा। नाउ सिंपली इस आर्टिकल में बात की गई है India और श्रीलंका को लेकर। अब दोनों के रिलेशंस के बारे में डिस्कशन करेंगे तो एक तरीके से इस आर्टिकल को हम लोग जीएस पेपर 2 इंटरनेशनल रिलेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेट कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, काफी डिटेल में डिस्कशन करेंगे इसके बारे में, बट उससे पहले मैं आप लोग को बता दूं, जो आज आप लोग अपने सामने न्यूज़पेपर देख रहे हो ये आज का न्यूज़पेपर नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा कल मैंने आपके लिए एक छोटा सा वीडियो रिकॉर्ड किया था। कल होली थी जिसकी वजह से कल का मैं न्यूज़पेपर एनालिसिस नहीं लेकर आया था। मैं जानबूझ के करा था वो काम मैंने, आपको पता होगा, ताकि आप लोग कल एक रेस्ट ले सको। और फिर उसके बाद क्योंकि आज न्यूज़पेपर आया ही नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा कल मैंने आप लोगों को दिखाया था ये The Hindu का नोटिस है, और The Hindu ने यहाँ पर एग्जैक्टली बताया है कि भाई जो 19 मार्च है, 19 मार्च यानी कि आज की तारीख कोई भी यहाँ पर The Hindu का Newspaper नहीं पब्लिश होने वाला। तो ये हमारा Newspaper कल वाला है जिसका डिस्कशन हमने नहीं किया था। बहुत सारे वीडियोस अपलोड हुए हुए हैं कल के, आप लोगों ने देखा होगा अलग-अलग चैनल्स पर, बट कोई भी यहाँ पर परफेक्टली नहीं है, चाहे आप लोग एक बार जाकर देख लेना। तो मैं वो काम नहीं करना चाहता था, जल्दबाजी में वो काम नहीं करना चाहता था, दैट इज वाई मैंने यहाँ पर एक अगला दिन चुना है। तो अब यहाँ पर जो अभी आप लोग देख पा रहे हो Newspaper जैसा हमारा होता था वैसे ही कंप्लीटली आज भी रहने वाला है। हम लोग सारी स्पेसिफिक चीज़ों को अपने करंट को स्टैटिक से रिलेट करके डिस्कस करने वाले हैं, एडिटोरियल को डिस्कस करने वाले हैं। ओके, नाउ अब आते हैं वापस से पॉइंट के ऊपर। तो इस आर्टिकल में क्या बात की गई, देखो अभी मैं आपको इस आर्टिकल के रिगार्डिंग एक छोटा सा बेसिक बताता हूँ। बेसिक यह है कि श्रीलंका के अंदर बहुत सारे इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं। अगर हम लोग श्रीलंका का बैकग्राउंड देखें, पिछले कुछ सालों में हालत इनकी बहुत खराब हो चुकी है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इनका खत्म सा हो चुका है, इतना सारा लोन ले रखा है कि उसको चुकाने के लिए भी बहुत सारा लोन चाहिए इनको। तो एग्जैक्टली ये सिचुएशन है। प्लस चाइना का एक बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस आज के टाइम पर श्रीलंका के अंदर फैलता हुआ नजर आएगा। ऑर्गेनिक फार्मिंग और भी बहुत सारी चीजें हैं जिसकी वजह से श्रीलंका की इकॉनमी आज के टाइम पर ठप हो चुकी है। तो आज के टाइम पर कोशिश क्या कर रहा है श्रीलंका कि इनके पास ज्यादा से ज्यादा पैसा आए जिसकी वजह से ये अपने कंट्री को एक स्टेबल कंट्री बना सकें, क्योंकि महँगाई बहुत ज़्यादा अल्टीमेट लेवल पर पहुंच चुकी है। अगर हम लोग डॉलर के कंपैरिजन में श्रीलंका की करेंसी को देखें तो one dollar is equals to two thirty rupees तक यहाँ पर जा चुका है इनका अमाउंट। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि कितनी ज़्यादा करेंसी की वैल्यू इनकी डाउन हो चुकी है। अब करेंसी की वैल्यू डाउन हो चुकी है तो ऑब्वियस सी बात है इन्फ्लेशन जो है, जो यहाँ पर डेली एसेंशियल्स जो होते हैं, जो हमारे रोजाना के यूज करने वाले सामान होते हैं, उनका जो रेट है वो बहुत हाई पहुंच चुका है, जिसकी वजह से कंट्री के अंदर बहुत सारा प्रोटेस्ट चलता हुआ नजर आ रहा है। तो इसी के बेसिस पर जब श्रीलंका के अंदर ये सारी चीजें हो रही हैं तो इन सब चीजों को देखते हुए भारत काफी सारा लोन दे चुका है। तो अभी हमने उस लोन को एक्सटेंड कर दिया है, मतलब उसको बढ़ा दिया है। तो अभी भारत ने वन बिलियन डॉलर का क्रेडिट देने के बारे में चर्चा की है। हम लोग वन बिलियन डॉलर का क्रेडिट देंगे श्रीलंका को कि भाई आप ये पैसा पकड़ो, हमें यहाँ पर थोड़ा बहुत ब्याज दे देना इसके ऊपर, बाकी आप अपनी कंट्री को स्टेबल बनाओ। जो आपको ये वन बिलियन डॉलर अप्रोक्स साढ़े सात हजार करोड़ रुपए हम लोग दे रहे हैं, इससे क्या करना होगा, आप हमारी कंट्री से ही सामान को परचेज करोगे। ऐसा नहीं है कि हमने आपको पैसा दे दिया आप कहीं और वो पैसा खर्च कर रहे हो। तो आपको पैसा दिया गया है ताकि आप हमारे कंट्री से सामान को परचेज करो और अपने कंट्री को स्टेबल बना सको। क्लियर हुआ? तो यहां पर ये इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। तो अभी हमारे external affair minister S Jaishankar साहब ने यह भी बोला कि नेबरहुड फर्स्ट, क्योंकि हमारा पड़ोसी देश है और इसके पीछे हमारा एक बहुत बड़ी मजबूरी भी देखने को मिलेगी, वो आप कह सकते हो हम उसमें आज काफी सक्सेसफुल भी हो चुके हैं। उसके पीछे का कारण मैं आपको बताता हूं। देखो, चाइना ने ऑलरेडी श्रीलंका के अंदर बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है दबाकर।
एग्जैक्टली इतना इन्वेस्टमेंट कर रखा है कि इनका श्रीलंका का जो हम्बनतोता पोर्ट है उसको पूरी तरह से चाइना ने निन्यानवे साल के लिए लीज पर ले लिया है, रेंट पर ले लिया है। तो ये सिनेरियो आज के टाइम पर है। तो हम नहीं चाहते कि श्रीलंका के पास पैसा ना हो और वो आने वाले टाइम पर और भी जमीनें उठा उठाकर यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज को बेचने लगे। ठीक है, अब इससे क्या होगा, जैसे चाइना ही सबसे ज्यादा खरीदेगा, अब चाइना यहाँ पे श्रीलंका के अंदर पूरी तरह से पैर पसार कर बैठ जाएगा। तो अभी ऊपर से तो हमारे लिए काफी बड़ा कंसर्न है ही, तो नीचे की साइड से मतलब श्रीलंका की साइड से भी यहाँ पर हमारे लिए काफी परेशानी बनकर बैठ जाएगा। दैट इज वाई हम नहीं चाहते कि चाइना का इन्फ्लुएंस श्रीलंका के अंदर बढ़े, और इसमें हम सक्सेसफुल भी हुए। हमने बहुत सारा लोन प्रोवाइड करवाया। आपने रिसेंटली सुना होगा कहीं पर 500 मिलियन डॉलर का क्रेडिट दे दिया हम लोगों ने, फिर 500 मिलियन डॉलर का क्रेडिट दिया। तो ऐसे हमने बहुत सारा पैसा प्रोवाइड करवा दिया है ऑलरेडी। ऑलरेडी हम लोग लगभग चार बिलियन डॉलर्स तक का अमाउंट प्रोवाइड करवा चुके हैं। किसको? श्रीलंका को। तो आने वाले टाइम पर यह और भी बढ़ सकता है, ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि अभी सिचुएशन काफी खराब है श्रीलंका के अंदर। आई होप आपको ये बेसिक समझ में आया, क्योंकि ये समझ में नहीं आता तो आप यहाँ पे इस करंट न्यूज को पढ़कर आगे नहीं बढ़ सकते थे। क्लियर हुआ? तो अभी भारत ने यहाँ पर पैसा देने के बारे में चर्चा कर दी है, भाई आप पैसा लो और अपने कंट्री के अंदर जो फूड, मेडिसिन और एसेंशियल आइटम्स के अंदर एक क्राइसिस आया हुआ है उसको संभालो, कंट्री को स्टेबल बनाओ, लोगों की जान बचाओ। और इसी को देखते हुए पिछले तीन महीने में भारत ने बहुत पैसा दिया। जनवरी, फरवरी और मार्च में तो हम लोग घूम ही रहे हैं, तो इन तीन महीनों में बहुत सारा पैसा दिया गया है। 2022 की बात करें तो India ने लगभग यहाँ पर 1.4 बिलियन डॉलर तक का सपोर्ट प्रोवाइड करवा दिया है श्रीलंका को, और जिसमें 400 मिलियन डॉलर का आरबीआई करेंसी स्वैप एग्रीमेंट यहाँ पर किया गया, मतलब करेंसी एक्सचेंज आपको देखने को मिलेगा, प्लस 0.5 बिलियन डॉलर का लोन आपको देखने को मिलेगा, और भी बहुत सारा लाइन ऑफ क्रेडिट हम लोगों ने प्रोवाइड करवाया है। मतलब थोड़े थोड़े इंटरेस्ट पर भी थोड़ा थोड़ा ब्याज चुका देना, और आने वाले टाइम पर जब आपके पास पैसा है तो लंबे समय के लिए हमने उसको दे रखा है, तो आने वाले टाइम पर लंबे समय तक वो ब्याज चुकाता रहेगा और उसके बाद पैसा दे सकता है। ठीक है, आई होप आपको ये क्लियर हो चुका है। उसमें उसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी और इन्फॉर्मेशन है। रिसेंटली क्या हुआ, जो यहाँ पर श्रीलंका के मिस्टर राजपक्सा हैं, ये हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ बातचीत करे। कब? वेडनेसडे की बात है, डिस्कशन वगैरह हुआ। यही डिस्कशन था कि भाई जो India का असिस्टेंस है वो प्रोवाइड करवाया जाए श्रीलंका की एक्स्ट्राऑर्डिनरी इकोनॉमिक क्राइसिस को, मतलब जो श्रीलंका के अंदर सिचुएशन खराब हो रही है वहां पर कुछ ही अमाउंट दिया जाए। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, देखो ये तो आपने सब कुछ पढ़ लिया, अब एक, एक पर्सपेक्टिव और है, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है, आखिरकार श्रीलंका के अंदर इतनी हालत खराब हुई क्यों, इसके पीछे का कारण क्या है। तो चलो मैं आपको वो कारण भी बता देता हूं ताकि आर्टिकल आपका पूरी तरह से कंप्लीट हो जाए। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें हुआ क्या है, बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल है श्रीलंकन इकोनॉमिक क्राइसिस के। सबसे पहला फैक्टर है अंडर परफॉर्मिंग टूरिज्म इंडस्ट्री। मतलब क्या है, कोविड नाइनटीन आया 2020 में, पूरी तरह से लॉकडाउन लग गया दुनिया भर में, अब लोग इधर से उधर ट्रैवल कर नहीं पा रहे हैं, और अब यहाँ पर क्या हुआ, उसकी वजह से जो टूरिज्म है दुनिया भर में वो पिट गया। और श्रीलंका की बहुत सारी जो इकॉनमी है वो टूरिज्म के ऊपर डिपेंडेंट है। दुनिया भर से जो लोग हैं वो यहाँ पर श्रीलंका के अंदर आते हैं एज, एज अ टूरिस्ट। अब एज अ टूरिस्ट आए हैं, श्रीलंका में पैसा खर्चेंगे, उनकी इकॉनमी के अंदर कॉन्ट्रीब्यूशन होगा। और पता है, खासकर एक बात ध्यान रखना, जो लोग यहाँ पे आते हैं श्रीलंका से, ज़्यादातर बेलारूस से, ठीक है, उसका रशिया से, देन पोलैंड से। तो आप यहाँ पर ये कुछ कंट्रीज का नाम देख रहे होंगे, यूक्रेन से। और आपको पता है आज के टाइम पर वैसे भी ये लोग नहीं आ पा रहे हैं। आज के टाइम पर ऐसा लग रहा है कि इनकी टूरिज्म इंडस्ट्री पूरी तरह से पिट चुकी है। पिट क्यों चुकी है? क्योंकि ये जो कंट्रीज हैं इनसे मैक्सिमम टूरिस्ट टूरिस्ट जो है वो श्रीलंका के अंदर आते हैं। और आज के टाइम पर रशिया यूक्रेन में डिस्प्यूट चल रहा है और बेलारूस के ऊपर भी सैंक्शन लगे पड़े हैं, रशिया के ऊपर भी सैंक्शन लगे पड़े हैं, तो कोई यहाँ पर प्रॉपर ट्रैवलिंग वगैरह हो नहीं रही है, ठीक है। तो टूरिज्म काफ़ी पिटा हुआ है, जिसकी वजह से हालत काफ़ी खराब हो चुकी है। क्लियर हुआ? देन उसके बाद इनके फॉरेक्स रिजर्व्स के बारे में बात करें, क्योंकि ऑब्वियसली बात है किसी पर्टिकुलर कंट्री के पास बहुत सारा फॉरेक्स रिजर्व होता है, दूसरे कंट्री का पैसा यहाँ पर रखा जाता है। तो फॉरेक्स रिजर्व इनका 2019 के अंदर 7.5 बिलियन डॉलर्स का हुआ करता था, बट 2021 के जुलाई का अगर हम डेटा देखें तो वो 2.8 बिलियन डॉलर्स का हो चुका था। मतलब इतना पैसा यहाँ पर इन्होंने खर्च कर दिया है और वो भी खर्च यहाँ पर काफ़ी जगह पर किया गया। अभी इन्होंने ऑलरेडी बहुत सारा लोन ले रखा है, उस लोन को चुकाने में ये पैसा भी चला जाएगा। इतनी बुरी हालत है कंट्री की। अब आप इमेजिन कर सकते हो क्या सिनेरियो वहां पर क्रिएट हो रहा होगा। क्लियर हुआ? फिर कंट्री की जो करेंसी है वो डेप्रिशिएट हो रही है लगातार, मैंने आपको दिखा दिया, इसके बारे में बताया कि भाई डॉलर के कंपैरिजन में कंट्री की वैल्यू, जो करेंसी की वैल्यू है वो लगातार बहुत ज़्यादा कम होती हुई चली जा रही है। उसके बाद इन्फ्लेशन, ऑब्वियस ही बात है जब इतना सब कुछ हो रहा है तो इन्फ्लेशन यानी महंगाई है वो एक अपने स्तर पर देखने को मिलेगी, इन्फ्लेशन काफ़ी बढ़ चुका है। और एक तो ऑयल क्राइसिस के अंदर ऐड नहीं है, उस चीज़ को और ऐड कर लेना कि देखो अभी क्या है ना, श्रीलंका सोच रहा था हम लोग ऑयल परचेस कर लेंगे सस्ते दाम में, उसके लिए काफ़ी सारा लोन ऑलरेडी भारत ने प्रोवाइड करवा रखा है। बट अगर हम लोग बात करें तो अभी ऑयल ये सस्ते दाम में मिल नहीं पा रहा है क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर खुद ऑयल के दाम काफ़ी बढ़ चुके हैं। अभी भारत रशिया से स्पेशल डिस्काउंट पर ऑयल को परचेज कर रहा है, बट अगर हम लोग बात करें तो श्रीलंका जो है उसको ये भी काफ़ी महंगा पड़ता हुआ नजर आ रहा है। तो एक क्राइसिस आपको ये भी देखने को मिल जाएगा। क्लियर हुआ? देन उसके बाद यहाँ पर इनका जो भी फॉरेन करेंसी है वो बहुत कम हो चुका है, मैंने आप लोगों को बता दिया। प्लस फूड शॉर्टेज, खाने का एक बहुत तगड़ा शॉर्टेज इन यहाँ पे पड़ा। इसके पीछे का रीजन पता है क्या है? इनकी बेवकूफ़ी। बेवकूफ़ी यहाँ पर क्या देखने को मिलेगी, श्रीलंका ने एक रात के अंदर अंदर डिसाइड किया कि भाई अगले दिन से पूरे देश में ऑर्गेनिक फार्मिंग चलेगी, यानी कि कुछ भी जो केमिकल फर्टिलाइजर्स होते हैं, जो खाद वगैरह होती है, ठीक है, जो केमिकली डेवलप की जाती है, उसका हम यूज़ नहीं करेंगे, ऑर्गेनिक फार्मिंग चलाएंगे। एक रात के अंदर डिसीजन लिया, अगले दिन से इंप्लीमेंट करना चालू कर दिया। एक महीने के अंदर हालत बेकार हो गई। ऑर्गेनिक फार्मिंग की वजह से क्या हुआ, जो फसल है का प्रोडक्शन होना चाहिए था वो फसल का प्रोडक्शन उस लेवल का हुआ नहीं। तो ये सिनेरियो यहाँ पर श्रीलंका के अंदर क्रिएट हुआ। आई होप आपको एक एक एस्पेक्ट काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ये हुआ हमारा आर्टिकल समाप्त। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे बात की गई है जो इंडियन फर्म्स हैं वो अभी यहाँ पर बहुत सारा तेल परचेज करना स्टार्ट कर चुके हैं रशिया से। एक इंटरेस्टिंग सी चीज यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाएगी। हुआ क्या है, रशिया के ऊपर बहुत सारे सैंक्शन लगे हुए पड़े हैं। क्यों? क्योंकि रशिया लगातार यूक्रेन के ऊपर अटैक कर रहा है। तो रशिया के ऊपर सैंक्शन किसने लगाए? यूएस ने लगाए, यूरोपियन कंट्रीज ने लगाए, वेस्टर्न कंट्रीज ने बहुत सारे सैंक्शन लगा दिए कि भाई अब यहाँ पर रशिया के साथ कोई व्यापार नहीं कर पाएगा, ये सब कुछ।
और इसी बीच में रशिया ने ऑफर कर दिया एक स्पेशल डिस्काउंट, बोला कि भाई हम डिस्काउंट दे रहे हैं, भारत अगर तेल परचेज करना चाहता है, क्रूड ऑयल परचेज करना चाहता है तो आ जाओ आगे। ऑब्वियस सी बात है, हम ये मौका छोड़ नहीं सकते थे, हमें डिस्काउंट में तेल मिल रहा है, जबकि इंटरनेशनल लेवल पर प्राइसेस देखोगे तो बहुत ज़्यादा है, और अगर हमने बहुत ज़्यादा प्राइसेस वाला हमने अगर तेल को परचेज कर लिया तो हमारे कंट्री में और ज़्यादा महंगा बिकेगा, हमारे कंट्री में महंगाई और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है, सरकार को उस पर टैक्स काटना पड़ेगा, सरकार अगर टैक्स कट करती है तो सरकार के पास पैसा नहीं आएगा, तो भाई स्पेशल डिस्काउंट पे क्यों ना खरीद लो, डिस्काउंट पे खरीद रहे हैं हम लोग, ये आपको देखने को मिलेगा। तो जैसे ही हमारे पास डिस्काउंट का ऑफर आया तो हम लोगों ने डिसाइड किया कि चलो भैया हम लोग ट्रेड करने वाले हैं। तो इसी वजह से एक ऑफिशियल कंफर्मेशन हो चुका है, जो हमारी इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है, साथ ही साथ हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड है, इन दोनों ने यहाँ पर क्या करा है, इन्होंने यहाँ पर ऑर्डर दे दिया है 2 million barrel of Russian crude oil का। 2 मिलियन बैरल हम लोग परचेज कर रहे हैं सैंक्शन लगने के बाद भी। ठीक है, अब यहाँ पर जो ऑब्वियस बात है व्यापार है वो रूबल या फिर इंडियन करेंसी में देखने को मिलेगा, डॉलर का यहाँ पर यूज होता हुआ नजर आएगा नहीं, क्योंकि यूएस यहाँ पर सैंक्शंस काफ़ी लगा चुका है। तो ये मैंने आपको बता दिया। देखो स्पेशल डिस्काउंट के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है, जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे स्पेशल डिस्काउंट में यहाँ पर रशिया दे रहा है, जिसको देखते हुए हम लोगों ने डेफिनेटली एक स्टेप उठाया कि हम लोग परचेस करेंगे ही करेंगे। क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मैंने अभी आप लोगों को बताया कि हम लोग 2 मिलियन बैरल्स परचेज कर रहे हैं रशिया से ऑयल को। अब यहाँ पर 2 मिलियन बैरल कितना हो गया, तो देखो जो एक बैरल होता है इसमें लगभग 159 लीटर्स के अप्रॉक्स देखने को मिलता है। ठीक है, तो आप इमेजिन कर सकते हो यहाँ पर कितना हम लोगों ने तेल परचेज किया है रशिया से ऑन अ स्पेशल डिस्काउंट। नाउ आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, लेकिन उससे पहले अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना। ठीक है, आप लोगों से यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहती है डेली बेसिस पर कि आप लोग यहाँ पर जो टारगेट है, हमारा टारगेट रहता है फाइव के प्लस लाइक्स का, तो आज भी आप लोगों को 5000 से ज़्यादा लाइक्स यहाँ पर इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर पहुँचाने हैं। इतना करके आप लोग अपना सपोर्ट दिखा सकते हो। तो हमने आर्टिकल डिस्कस करने के बाद अब हम आते हैं एडिटोरियल पर, क्योंकि फर्स्ट पेज के बीच में और एडिटोरियल के बीच में काफ़ी सारे पेजेस आते हैं, लेकिन वो रीजनल पेजेस है, मतलब रीजन वाइज यहाँ पर न्यूज़ को कवर किया गया है, जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। जो भी होती है, जो एक अलग से अल्टीमेट न्यूज़ होती है, उसको देखते पता चल जाता है, जो कि आज के टाइम पर है नहीं। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें एडिटोरियल्स की, तो हमारे पास 4 एडिटोरियल देखने को मिलेंगे और चारों के चारों इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, वो कौन कौन से हैं? सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे transmogrifying a behemoth the railways. Indian railways के बारे में डिस्कशन किया गया है। यहाँ पर जो ये के बाला केसरी जी हैं, ये बताते हैं कि इंडियन रेलवेज आज के टाइम पर क्या गलत कर रहा है। ठीक है, वो यहाँ पर दिखा रहा है कि भाई इंडियन रेलवेज कितना सक्सेसफुल है, सरकार यहाँ पर इंडियन रेलवेज को कितना अच्छे तरीके से आगे चला रही है, लेकिन आने वाले टाइम पे यहाँ पर इंडियन रेलवेज को काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स फेस करने को मिल सकती हैं। तो उस कंडीशन को, उस सिनेरियो को देखते हुए इंडियन रेलवेज को आज के टाइम पर डेटा दिखाना चाहिए। लेकिन सरकार वैसा काम कर नहीं रही है। यहाँ पर कुछ अलग से कुछ तारीफ भरा यहाँ पर डेटा मिल रहा है हम लोग को, जो कि आने वाले टाइम पर एक परेशानी बन सकता है। तो इंडियन रेलवेज की प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कशन किया, अच्छा आर्टिकल है, डिस्कस करेंगे। देन उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। हुआ क्या है, पंजाब के अंदर आपको आम आदमी पार्टी सरकार बनती हुई नजर आएगी। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ है ये तो आपको पता ही है, लेकिन उसके साथ साथ जो भगवंत सिंह मन है, ठीक है, तो अभी क्या हुआ है, ये चीफ मिनिस्टर बने हैं पंजाब के, तो इनके बारे में डिस्कशन करेंगे। कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके बारे में हम लोग जानने वाले हैं। फिर उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिलेगा। यहाँ पर प्रभास रंजन साहब ने इस आर्टिकल को लिखा है, काफ़ी सारे आर्टिकल लिखते हैं और इंटरेस्टिंग सा आर्टिकल है। और यहाँ पर बात की गई है मोस्ट फेवर्ड नेशंस के बारे में, तो डिस्कशन करेंगे। रशिया का जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस है ना, उसको रद्द कर दिया गया यूएस, कनाडा, यूरोपियन यूनियन के थ्रू। तो डिस्कस करेंगे मोस्ट फेवर्ड नेशंस होते क्या हैं, इसका क्या इंपॉर्टेंस है, क्या बेनिफिट है, अगर किसी कंट्री से छीन लिया जाए तो उस कंट्री को क्या सफर करना पड़ता है, प्लस ऑथर क्या कहने की कोशिश करते हैं उसको भी हम लोग जानने वाले हैं। फिर उसके बाद अगले एडिटोरियल के अंदर बात की गई है अनहेल्दी प्रेसिडेंट करके। मतलब अगर हम लोग बात करें, सरकार ने अभी डिसीजन लिया है कि भाई जो 12 से 14 साल के बच्चे हैं उनको कॉर्बीवैक्स वैक्सीन दी जाएगी, लेकिन इस एडिटोरियल में ऑथर का कहना यह है कि सरकार का डिसीजन गलत है, ठीक है, ये सही डिसीजन नहीं है, क्योंकि कॉर्बीवैक्स एक नई वैक्सीन है। आप लोग जब पुरानी वाली वैक्सीन को देखोगे, कोवैक्सीन हो गया, कोविशील्ड हो गया, तो भारत में दो वैक्सीन पॉपुलरली जानी जा रही हैं, कोवैक्सीन और कोविशील्ड। स्पुतनिक 5 का एक बार नाम चला था, उसके बाद ज़्यादा नाम चला नहीं, तो कोविशील्ड या कोवैक्सीन ही लगी है। मेजोरिटी ऑफ लोग जो यहाँ वीडियो देख रहे होंगे उन्होंने कोविशील्ड या कोवैक्सीन ही लगा होगा, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें तो अभी रिसेंटली जो छोटे छोटे बच्चे थे, 18 साल तक के बच्चे थे, उनको वैक्सीन दी गई। तो अब 12 से 14 साल के बच्चों के लिए एक नई वैक्सीन दी जा रही है जिसको सही से अप्रूवल मिला नहीं है, तो अपने आप में एक चिंता वाली बात नजर आ रही है, ऐसा यहाँ पर ऑथर बोलते हैं। डिस्कस करेंगे यहाँ पर क्या क्या चीज़ें मेंशन की गई हैं। तो ये चार एडिटोरियल आपको देखने को मिलेंगे। बाकी आपको पता ही है कल फ्राइडे था तो यहाँ पर एडिटोरियल चार थे, एक पांचवा भी ये देखने को मिलेगा, लेकिन ये क्या है, ये है पूरा का पूरा इंटरव्यू, पॉलिटिक्स के बारे में इंटरव्यू यहाँ पर दिया गया है। दो व्यक्ति हैं जिनके आर्गूमेंट्स हैं, इनको आप लोग चाहो तो पढ़ सकते हो, बट यहाँ पर ये किसी काम का है नहीं, आप लोग इसको स्किप करना, टाइम वेस्ट करना मत इसके अंदर बिल्कुल भी। ओके, तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग से आर्टिकल के साथ हम लोग डिस्कशन कर, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखो बात की गई है अनहेल्दी प्रेसिडेंट को लेकर। इसका मतलब क्या है, देखो India को यहाँ पर ट्राई करना चाहिए, वैक्सीनेट करना चाहिए सभी एज ग्रुप्स को, लेकिन एक प्रोसेस को देखते हुए अगर हम लोग देखें तो सरकार ने अभी रिसेंटली डिसीजन लिया कि हम लोग कोविड नाइन्टीन इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को स्टार्ट करेंगे बच्चों के लिए जिनकी उम्र 12 और 14 साल है। अभी तक हम लोगों ने किन बच्चों के लिए दिया गया है, अभी तक हम लोग वैक्सीन दे रहे हैं जिनकी 15 से 18 साल उम्र है उनको वैक्सीन लगवा दी गई है, बाकी उनसे ऊपर वाले सभी उम्र के लोगों को यहाँ पर वैक्सीन को दिया गया। बट अब बात आ रही है 12 से 14 साल के बच्चों की, तो 12 और जो 14 साल का है उनको वैक्सीन देने के बारे में सरकार ने स्टेप उठाया। सरकार ने बोला ठीक है इनको वैक्सीन देंगे, और वैक्सीन में कौन सी वैक्सीन देंगे, कॉर्बीवैक्स। आई होप आपने नाम सुना होगा, ये कोवैक्सीन या कोविशील्ड नहीं है, ये है कॉर्बीवैक्स। कॉर्बीवैक्स एक प्रोटीन सब यूनिट वैक्सीन आपको देखने को मिलेगी। तो 16 मार्च से इस वैक्सीन को देने के बारे में चर्चा की गई है। India का यहाँ पर एफर्ट है ये कि हम लोग यहाँ पर जो स्कूल गोइंग पॉपुलेशन इनको भी वैक्सीन दें और जो भी यहाँ पर कंसर्न वगैरह है वो सब हम लोग दूर कर पाएँ।
लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम निकल कर आती है। प्रॉब्लम ये निकल कर आती है जो ये कॉर्बीवैक्स वैक्सीन है इसको अप्रूवल मिला ही नहीं है नटागी से। नटागी क्या है? यह है national technical advisory group on immunisation. ये एक ग्रुप है, एक बॉडी है, ठीक है, जो कि यहाँ पर क्या करती है, इन वैक्सीन्स को लेकर अपना एक अप्रूवल देती है, उनका एक क्लियरेंस देती है, जो कि यहाँ पर कॉर्बीवैक्स को मिला ही नहीं है। तो अब कॉर्बीवैक्स को इस पर्टिकुलर बॉडी से अप्रूवल मिला नहीं है और आप क्या कर रहे हो, इस वैक्सीन को देने के बारे में अभी चर्चा कर रहे हो कि 12 से 14 साल के बच्चों को हम ये वैक्सीन देने वाले हैं। तो ये एक सबसे बड़ा कंसर्न है, ऐसा यहाँ पर ऑथर के थ्रू बोला गया। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर यह बोला गया, अगर हम लोग देखें तो जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है इनमें सबसे पॉपुलर वैक्सीन आपको कौन सी देखने को मिलेंगी, कोवैक्सीन या कोविशील्ड। आपने अभी रिसेंटली जो 18 साल तक की उम्र के बच्चे थे तो उनको कोवैक्सीन दिया, तो आप यहाँ पे अगर कोवैक्सीन देते तो यहाँ पर लोग बिलीव भी करते उसके ऊपर, क्योंकि कोवैक्सीन और कोविशील्ड एक लार्ज नंबर ऑफ पॉपुलेशन को ऑलरेडी लग चुका है, है ना। बहुत सारे लोगों को वो वैक्सीन लग चुकी है ऑलरेडी, आपको ध्यान रखना है इसके बारे में। तो हमें पता है कि हाँ भाई वो वैक्सीन सही है, लेकिन अभी क्या है, कॉर्बीवैक्स है जिसको अप्रूवल मिला नहीं है, एक नई वैक्सीन है और इसी को लेकर एक सबसे बड़ा कंसर्न उठता हुआ नजर आ रहा है। ये वैक्सीन आप देने के बारे में चर्चा कर रहे हो जिसको अभी नटागी के थ्रू अप्रूवल भी नहीं मिला है, तो ये अपने आप में एक चिंता वाली बात बनती हुई नजर आती है लोगों के अंदर। क्लियर हुआ, ठीक है, यहाँ पर ही क्लियर हुआ गया। देन उसके बाद यहाँ पे बताया गया कि एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड पे हमने देखा कि देखो क्या हुआ, को जो ये कोविड है ये काफ़ी तेज़ी से फैल चुका था और खासकर जो ये 12-14 साल के जो बच्चे थे, ठीक है, इनके अंदर भी एंटीबॉडीज़ वगैरह काफ़ी डेवलप हो चुकी हैं। तो जब कोविड के केसेस बहुत ज़्यादा थे तब यहाँ पर आप लोग वैक्सीन को लगाते तो बात बनती। अभी यहाँ पर टाइम इतना निकल चुका है, कोविड के केसेस ऑलरेडी काफ़ी कम हो चुके हैं, तो इस वैक्सीन लगाने का भी मतलब कोई ऐसा नज़र आएगा नहीं। तो ये कुछ यहाँ पर आप कह सकते हो डिसीजन के अंदर कुछ कमियाँ हैं जो कि यहाँ पर इस आर्टिकल के अंदर बताई गई हैं, जो मैंने आपके सामने इसको रख दिए हैं। ओके, आई होप आप लोग यहाँ पर इसके बारे में समझ गए होंगे क्या यहाँ पर अनहेल्दी बताया जा रहा है। अनहेल्दी के पर्सपेक्टिव से मैंने आपको ये पांचों पॉइंट अच्छे से बता दिए। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट आर्टिकल बात की जाती है in sanctions route what the world must take note of. मतलब इन पूरे सैंक्शंस के सिनेरियो में दुनिया के ऊपर, दुनिया को क्या चीज़ ध्यान पे रखनी चाहिए उसको लेकर चर्चा की गई है। इस आर्टिकल को हम लोग बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, बस खाली ध्यान से सुनते हुए चलना, चाहो तो आप लोग नोट डाउन वगैरह भी कर सकते हो चीज़ों को। तो इस आर्टिकल को हम लोग रिलेट कर सकते हैं जीएस पेपर 2 से, इंडिया फॉरेन रिलेशन से। और न्यूज़ क्या है? न्यूज़ यह है कि हाल ही में यूनाइटेड स्टेट्स और European Union, then Britain, then Canada, then Japan, किन किन का नाम लिया मैंने? यूएस, यूरोपियन यूनियन, उसके बाद ब्रिटेन, कनाडा, जापान, इन देशों ने मिलकर क्या किया, रशिया का जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस है उस स्टेटस को रद्द कर दिया है। क्यों, क्यों रद्द किया गया? क्योंकि रशिया यूक्रेन के ऊपर अटैक कर रहा है, यूक्रेन को इन्वेड कर रहा है, दैट इज वाई यहाँ पर इसको रद्द किया गया।
अब पहला क्वेश्चन दिमाग में आएगा, सर ये मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस है क्या? देखो यहाँ पर बहुत सारे जो देश हैं, ऑब्वियसली बात है सभी देश आपस में व्यापार कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, और इसी वजह से यहाँ पर डब्ल्यूटीओ जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि दुनिया भर के व्यापार को देखती है, उसके मेंबर हैं। तो डब्ल्यूटीओ के आज के टाइम पर 164 मेंबर्स आपको देखने को मिलेंगे। अब जो भी यहाँ पर डब्ल्यूटीओ का मेंबर है वो आपस में एक दूसरे को इक्वली ट्रीट करते हैं, व्यापार करते हैं तो व्यापार में काफ़ी छूट देते हैं। क्योंकि अगर हम लोग एग्जाम्पल में मान लो यहाँ पर ये India हुआ, इधर आपको रशिया देखने को मिलेगा, ठीक है, आप दोनों डब्ल्यूटीओ के मेंबर हैं, तो क्या हो गया यहाँ पर रशिया इधर कुछ एक्सपोर्ट कर रहा है और यहाँ सॉरी India यहाँ पर कुछ एक्सपोर्ट कर रहा है रशिया को, और फिर उसके बाद India रशिया से कुछ इंपोर्ट कर रहा है। जो भी सामान हम लोग खरीद बेच रहे हैं इसके ऊपर काफ़ी सारा टैरिफ इधर से यहाँ पर सरकार लगा रही होगी, उधर रशिया की सरकार टैरिफ लगा रही होगी। तो यहाँ पर क्या होता है, इस मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस के अंदर क्या होता है, जैसे भारत ने रशिया को अपना एक मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस दे दिया, भारत ने रशिया को एमएफएन माना है, मोस्ट फेवर्ड नेशन माना है, तो इस क्या करेंगे, इन दोनों के व्यापार में जो टैरिफ वगैरह हैं, जो एक्स्ट्रा ड्यूटीज वगैरह हैं, उन सबके ऊपर छूट दे दी जाएगी। भाई आप अपना सामान को फ्रीली बेचो भाई, कोई एक्स्ट्रा ड्यूटीज, कोई भी यहाँ पर आपका जो भी टैरिफ वगैरह है वो नहीं लगेगा, कोटा वगैरह नहीं लगेगा, कोई भी जो रुकावटें हैं एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेकर वो नहीं लगेंगी, आप आराम से व्यापार कर सकते हो, जो प्राइस है उसके ऊपर बेचो। तो ये एक फ़ायदा देखने को मिलता है, इससे यहाँ पर कंट्रीज को फ़ायदा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बेसिकली आप कह सकते हो कोई भी भेदभाव नहीं हो रहा है, मतलब सब कुछ छूट दी जा रही है। तो इसी प्रिंसिपल को, प्रिंसिपल ऑफ नॉन डिस्क्रिमिनेशन को हम लोग बोलते हैं मोस्ट फेवर्ड नेशन ट्रीटमेंट, ठीक है। तो ट्रीटमेंट क्या है, आई होप आप लोग समझ गए होंगे कि भाई इस प्रकार से ट्रीट करो कि जो भी यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट है कि उसके ऊपर पूरी तरह से छूट मिले, टैरिफ वगैरह के अंदर छूट मिल जाए। तो ये तो हुआ बात। अब यहाँ पर हमने इसके बारे में समझ लिया। अब इसमें कुछ एक्सेप्शन आता है, कुछ देश ऐसे हैं जिनको मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस मिला ही नहीं है, जिनके साथ कोई ट्रीटमेंट ऐसा नहीं देखने को मिलता। वो कौन कौन से हैं? वो ईरान है, नॉर्थ कोरिया है, देन उसके बाद सीरिया है, देन बेलारूस है। ये कुछ देश ऐसे हैं, ठीक है, जिनको अभी इसमें से बाहर निकाल रखा है, इनके साथ कोई भी यहाँ पर ऐसा मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस है ही नहीं, इनको कोई भी ऐसा ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा। इनको जब भी ये व्यापार करते तो इनको काफ़ी सारा टैरिफ वगैरह पे करना पड़ता है, एक्स्ट्रा ड्यूटीज़ वगैरह पे करनी पड़ती हैं। क्लियर हुआ? नाउ अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि चलो हम समझ गए इसके बारे में कि आखिरकार क्या होता है, लेकिन ये बताओ इससे फ़ायदा क्या होगा। मान लो यहाँ पर भारत ने किसी कंट्री को मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस दे रखा है, तो उससे फ़ायदा क्या होगा? देखो फ़ायदा यहाँ पर यह दिखा, दिखाएगा कि जो एमएफएन स्टेटस है ये कहीं ना कहीं फॉरेन मार्केट के अंदर एक्सेस को बढ़ा देगा। भाई मार्केट काफ़ी तेज हो जाएगा, छूट मिलेगी तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर एक्सपोर्ट इंपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। जो ट्रेड बैरियर्स यानी कि जो व्यापार हो रहा है उसके अंदर जो भी रुकावटें हैं उसको बिल्कुल डाउन कर दिया जाएगा, रुकावटों को खत्म कर दिया जाएगा। जो यहाँ पर एक्स्ट्रा कॉस्ट लग रही है एक्सपोर्ट के ऊपर वो कम हो जाएगी, ठीक है। जो प्रोडक्ट्स हैं वो और ज़्यादा कॉम्पिटिटिव प्रोडक्ट्स बन जाएंगे। बहुत ज़्यादा चांसेस होंगे कि यहाँ पर दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो बिजनेस है, जो व्यापार है वो तेज़ी से ग्रो हो, क्योंकि ऑब्वियसली बात है छूट मिलेंगे, रिलेशन बढ़ेंगे, बिजनेस भी ग्रो होता हुआ नजर आता हुआ हम लोग को नजर आएगा।
क्लियर हुआ। देन उसके बाद यहाँ पर और क्या बताया गया, देखो जब बिजनेस है जब वो काफ़ी अच्छा कर रहा है, एक्सपोर्ट यहाँ पर काफ़ी तेज़ी से बढ़ चुका है, तो इससे क्या होता है जो कंट्री की इकॉनमी है वो भी यहाँ पर ग्रोथ में आ जाती है, जिससे क्या होता है दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है, क्योंकि दोनों यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, दोनों को यहाँ पर फायदा हो रहा है, दोनों को यहाँ पर एक्स्ट्रा ड्यूटीज पे नहीं करनी पड़ रही है, तो इससे क्या है सिचुएशन विन विन वाली है, दोनों यहाँ पर विजेता बन गए। क्लियर हुआ। देन उसके बाद और क्या बताया गया, नाउ अब ये जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस है इसका, इसको सस्पेंड करने का प्रोसीजर क्या है, तो आप कहोगे सस्पेंड भी किया जा सकता है, बिल्कुल सस्पेंड किया जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम लोग बात करें तो भारत का ने पहले पाकिस्तान को मोस्ट फेवर्ड नेशन का स्टेटस दे रखा था, मतलब भारत पाकिस्तान के बीच में जो भी व्यापार हो रहा था उसके ऊपर काफ़ी छूट मिलती थी, लेकिन भारत ने इस स्टेटस को सस्पेंड कर दिया। क्यों सस्पेंड किया? 2019 के अंदर जो पुलवामा अटैक हुआ था पाकिस्तान की साइड से, इसी वजह से हम लोगों ने इसको सस्पेंड कर दिया कि भाई हम आपके साथ अब यहाँ पर मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस रखते ही नहीं है, जो भी सामान दोगे उस पर एक्स्ट्रा ड्यूटी लगाएगा भारत, जो भी पहले लग रही थी टैरिफ लग रही थी सब कुछ लगाएगा। क्लियर हुआ। अब आगे आते हैं, अब यहाँ पे बात करते हैं कि मान लो यहाँ पर किसी कंट्री का ये स्टेटस छीन लिया, जैसे अभी यहाँ पर क्या हुआ, रशिया के इस स्टेटस को यहाँ पर रद्द कर दिया गया, तो इसका मतलब क्या है, उस कंट्री को कितना सफ़र करना पड़ सकता है वो यहाँ पर बताओ हमें। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, जैसे मान लो यहाँ पर रशिया का जो मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस है इसको अभी रद्द कर दिया गया, तो इससे यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग सिग्नल ये आता है कि जो यूएस है और साथ ही साथ यहाँ पर जो वेस्टर्न कंट्रीज है वो अब रशिया को एज अ इकोनॉमिक पार्टनर नहीं देखने वाली हैं। ठीक है, रशिया को एक व्यापार के तौर पर अपना पार्टनर नहीं देखा जाएगा, रशिया के साथ कोई व्यापार नहीं यहाँ पर करने वाले हैं ये लोग। ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। साथ ही साथ और क्या बोला गया, जो वेस्टर्न अलाइज हैं उन्होंने क्या करेंगे, वो लोग यहाँ पर जो टैरिफ वगैरह लगा रहे थे उसको बढ़ा देंगे, कोटा भी लागू कर देंगे, सब कुछ यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा ड्यूटीज चार्जेस है वो सब रशिया के सामान के ऊपर लगा देंगे। अगर कुछ रशिया सामान भेज रहा है यूएस के अंदर, यूरोप के अंदर, यूके के अंदर या कनाडा के अंदर, क्योंकि इन्हीं देशों तो यहाँ पर इनके स्टेटस को त्यागा है, तो क्या होगा, ये सब बहुत सारा एक्स्ट्रा टैक्सेस, ड्यूटीज, चार्जेस वगैरह लगाने वाले हैं। ठीक है, तो ये आपको देखने को मिलेगा। हालांकि यहाँ पर पहले ही व्यापार वगैरह सब कुछ कट डाउन कर चुके हैं, तो अब इसका कोई मतलब नहीं था। फिलहाल सैंक्शन के ऊपर सैंक्शन लगाए जा रहे हैं रशिया के ऊपर, तो उसमें से ये चीज़ भी नहीं निकल कर आई है। क्लियर हुआ। नाउ अब यहाँ पर देख पाओगे, इस ये तो बात हुई अलग कि मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस तो रिमूव कर दिया कर दिया रशिया का, उसके साथ साथ यूएस ने ऑलरेडी जो रशिया की साइड से ऑयल आ रहा था उसको बैन कर रखा है, रशिया की साइड से गैस आ रहा था उसको बैन कर दिया है, यूरोपियन यूनियन ने बोल दिया कि हम लोग यहाँ पर जो भी इंपोर्ट कर रहे थे रशिया से वो हम लोग बैन करेंगे, और 70% इंपोर्ट यूरोपियन यूनियन ने ऑलरेडी बैन कर दिया है, जैसे टोबैको, पोटैश, उसके बाद यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स हैं जो कि वुड, स्टील, इन सब चीज़ों से बनते हैं, और ये सारे जो प्रोडक्ट्स आते हैं इन देशों से वो सब यहाँ पर बैन कर दिए गए हैं ताकि इनका कंट्री का जो सामान है वो दूसरी जगह पर ना बिके। तो इस प्रकार से सिनेरियो आज के टाइम पर दिख रहा है। क्लियर हुआ? तो आई होप आपको समझ में आया मोस्ट फेवर्ड नेशन क्या है।
प्लस क्या सिनेरियो दिख रहा है। तो ऑथर यहाँ पर प्रभाष रंजन ने यहाँ पर ये बताया इसके बारे में, मोस्ट फेवर्ड नेशंस के बारे में, ये आप देख पाओगे सब कुछ आपको वही देखने को मिलेगा जो कि हम लोगों ने समझा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और ये बोलते हैं कि भाई आप इतना भी नहीं कर सकते कि एक कंट्री का जो व्यापार वगैरह उसको पूरी तरह से रद्द कर दो, क्योंकि यहाँ पर डब्ल्यूटीओ के जब आप रूल्स रेगुलेशन देखोगे तो उसमें आर्टिकल 21 के अंदर आपको मेंशन देखने को मिलेगा। जैसे आज के टाइम पर कनाडा वगैरह ने यहाँ पर मोस्ट फेवर्ड नेशन स्टेटस को छीन लिया, तो विवाद तो रशिया यूक्रेन का चल रहा है, ठीक है। यूक्रेन यहाँ पर कुछ करता तो समझ में आ रहा था, बट यहाँ पर कनाडा ने ये काम करा है, तो कनाडा ने यहाँ पर मोस्ट फेवर्ड नेशन के स्टेटस को छीन लिया है, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं है। ये यहाँ पर आप कह सकते हो कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि रशिया के ऊपर से ये सारे जो व्यापार के सैंक्शंस हैं ये इतने सारे लगा दिए जाएं, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं छूट मिलनी चाहिए थी, जो मिल रही थी वो यहाँ पर रखना चाहिए था। ये व्यापार के मामले में ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर प्रभाष रंजन साहब ने रशिया के फेवर में थोड़ा सा इस आर्टिकल को लिख दिया है। क्लियर हुआ? चलो नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ आते हैं। अगला एडिटोरियल बात करता है ट्रांसमॉग्रीफाइंग आ बेहमोथ द रेलवेज। अब इसका मतलब क्या है, इसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। सिंपल शब्दों में आप लोगों को इस पूरे एडिटोरियल को समझाने की कोशिश करने वाला हूँ। इस आर्टिकल को लिखा है के बाला केसरी साहब ने। ये कौन है तो इनके बारे में पढ़ सकते हो। ये हैं व्यक्ति जो कि बिलोंग करते हैं Indian railway service of mechanical engineer से। तो यहाँ पर इन्हीं के थ्रू रेलवे के रिगार्डिंग लिखा गया है, तो अपनी फील्ड में एक्सपर्ट हैं, तो इस वजह से आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि देखो भाई, जो इंडियन रेलवेज हैं ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत अच्छा काम कर रहा है। ऐसा ये नहीं कर रहा है, ऐसे सरकार कह रही है कि इंडियन रेलवेज की तरफ से बहुत शानदार काम किया जा रहा है, ठीक है। इंडियन रेलवेज की इमेज को बहुत तगड़ा बढ़ा दिया गया है कि भाई बुलेट ट्रेन्स हैं, वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन चल गई, विस्टाडोम कोचेस हो गए, एयरपोर्ट स्टैंडर्ड वाले यहाँ पर सिचुएशन देखने को मिली, एयरपोर्ट वाले मतलब एयरपोर्ट की कंडीशन वाले यहाँ पर स्टेशन को तैयार कर दिया गया है। तो रेलवेज कुछ इस प्रकार से काम कर रहा है आज के टाइम पर। नई नई न्यूज़ निकल कर आ रही है रेलवेज के रिगार्डिंग कि भाई रेलवेज ने आज के टाइम पर इतना कुछ अचीव कर लिया है, ये सब कुछ आ रहा है, ऐसा यहाँ पर बताया गया। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे साथ ही साथ और बोला यह गया कि ये सब के साथ साथ क्या है, अभी बहुत सारा पैसा लगाया जा रहा है, बहुत सारा capital investment, record breaking capital investment यहाँ पर लाया गया है और बहुत सारा पैसा हम लोग और भी इन्वेस्ट करने वाले हैं। तो रेलवेज की खूब दबाकर तारीफें हो रही हैं सरकार की साइड से। हालांकि इसमें अभी भी कहीं पर कमी है, ठीक है। कमी कहाँ कहाँ पर है तो इन्होंने यहाँ पर बताया कि अभी कहाँ कहाँ पर चुप्पी बैठी हुई है। देखो यहाँ पर पॉलिसी इश्यूज काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे, प्लस यहाँ पर फाइनेंशियल हेल्थ को लेकर काफ़ी सारा कंसर्न है, प्लस यहाँ पर जो फ्यूचर मैनेजमेंट है इंडियन रेलवेज का उसके ऊपर मेजर फोकस करना चाहिए था, जिसके ऊपर नहीं किया गया, क्योंकि इंडियन रेलवेज का जो फ्यूचर मैनेजमेंट है ना वो सबसे बड़ा खतरे में है। आज आप लोग दिखा रहे हो कि हाँ कितना कुछ हमने अचीव कर लिया है, ठीक है, कितना हमने इन्वेस्टमेंट कर लिया है, लेकिन आप लोग आगे की अगर सोच के चलोगे ना तो आपको पता चलेगा कि हाँ इंडियन रेलवेज कहाँ पर स्टैंड करता है। तो आगे की जो सोच ही है उसी को आज के टाइम पर दिखाना चाहिए, वो स्टेटस दिखानी चाहिए जो कि आज के टाइम पर आप लोग नहीं दिखा रहे हो। आप इंडियन रेलवेज को बहुत बड़ा चढ़ा कर दिखा रहे हो, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था।
ठीक है, अगर हम लोग फाइनेंशियल हेल्थ को लेकर देखें तो यहाँ पर बोला गया, देखो रिसेंटली कुछ चीज़ें पब्लिश करी गई हैं comptroller and auditor general of India के थ्रू, कैग के थ्रू, ठीक है, जो कि यहाँ पर इस प्रकार से ऑडिटिंग वगैरह करता है। तो इनके थ्रू यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स लाए गए 2019-20 और 2020-21 का। तो जिसमें बताया गया भाई जो इंडियन रेलवेज है यहाँ पर इनका जो फाइनेंशियल स्टैटिस्टिक्स है ये, ये बोलता है कि सरकार ने यहाँ पर सही से डेटा को बाहर निकाला ही नहीं है। ठीक है, सरकार ने डेटा बाहर निकाला ही नहीं है। अगर सही से देखोगे तो यहाँ पर आने वाले टाइम पर आपको देखने को मिलेगा कि इंडियन रेलवेज काफ़ी तगड़े लॉस में जाता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें तो हुआ क्या है, जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट यहाँ पर लगातार क्या कर रही है, लगातार इन्वेस्टमेंट कर रही है और लगातार लंबे पीरियड के लिए इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है। और सरकार ने अभी यहाँ पर आप देख पाओगे अनाउंस कर दिया कि हम लोग बहुत सारा पैसा इन्वेस्ट करेंगे, तो मतलब बहुत सारा पैसा हम लोग इन्वेस्ट करेंगे, लगाएंगे, तो वो पैसा कहीं से आना भी चाहिए। तो मैं आपको वो बताता हूँ। तो पहली बात, हम लोग जो पैसा लगाने, सरकार ने बोला जो पैसा लगाएंगे वो कहाँ पे लगाएंगे, लाइन को डबल किया जाएगा, नई लाइंस बनाई जाएंगी, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन किया जाएगा, मतलब बिजली वाली गाड़ियाँ चलेंगी। तो इन सब के ऊपर बहुत सारा पैसा लगाया जाएगा, मतलब लाखों करोड़ों रुपए चाहिए। तो वो लाखों करोड़ रुपए कहाँ से आएंगे, वो सब आएंगे मार्केट बोरोइंग से, मतलब प्राइवेट सेक्टर से आप वो पैसा उठाने वाले हो। अब ऑब्वियस सी बात है, वो आप पैसा उठाओगे तो वो चुकाना भी है, तो आप पैसा चुकाओगे तो वो इंटरेस्ट के साथ चुकाओगे, ब्याज के साथ चुकाओगे। तो ये यहाँ पर फ्यूचर है। ठीक है, मतलब ऑथर यहाँ पर यही बोल रहे हैं कि आप दिखा रहे हो करंट सिनेरियो, लेकिन आपने जैसे अनाउंसमेंट किया है कि हम लोग लाखों करोड़ रुपए बोरो करने वाले हैं मार्केट से, तो आप ये भी तो दिखाओ, ठीक है, हाँ इतना पैसा बोरो करने वाले, उसके बदले में इंटरेस्ट दोगे तो वो फ्यूचर का स्टैटिस्टिक्स भी तो आपको दिखाना चाहिए। ठीक है, ये यहाँ पर आपको मेंशन देखने को मिलेगा। साथ साथ और क्या बोला इन्होंने, इन्होंने यहाँ पर बोला कि भाई हैवी इन्वेस्टमेंट होगा, लाखों करोड़ रुपए खर्चे जाएंगे, रेवेन्यू यहाँ पर जनरेट होगा, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को करना क्या है, आप ये देखोगे कि वो पैसा आपको चुकाना है और आपको यहाँ पर इंटरेस्ट के साथ चुकाना है, ये भी आप ध्यान रखो। साथ ही साथ यहाँ पर आप एक चीज़ और देखोगे, देखो 2025-26 के अंदर क्या होगा, इंडियन रेलवेज का आठवां पे कमीशन स्टार्ट हो जाएगा। लोगों की जो सरकारी लोग काम कर रहे हैं इंडियन रेलवेज के अंदर, उनकी सैलरीज को भी आपको इंक्रीज करना पड़ेगा। तो क्या होगा, यहाँ पर जो पैसा बढ़ा कर देना पड़ेगा, तो यहाँ से भी सरकार का जो पैसा है, खासकर इंडियन रेलवेज का जो पैसा है, वो ज़्यादा खर्चा होगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर आज के टाइम पर जो दिखा रहे हो कि हमारा ये काम हो रहा है, हम लोग इतना पैसा कमा रहे हैं, इतना जनरेट हो रहा है और हम लोग ये ऐसा काम कर रहे हैं, तो बट आप लोग फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से देखोगे तो यहाँ पर अभी आपको सैलरीज बढ़ाकर भी देने वाली है। एट्थ पे कमीशन स्टार्ट हो जाएगा 2025-26 के अराउंड, तो यहाँ पर आने वाले टाइम पर आपके पास से और भी बहुत सारा पैसा जाने वाला है, ये यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। ठीक है, तो आने वाले टाइम पर बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर बदल जाएंगी इंडियन रेलवेज के अंदर, तो ये भी सरकार को दिखाना चाहिए। ठीक है, ये यहाँ पर मेंशन करते हैं। और क्या मेंशन करते हैं, देखो इंडियन रेलवेज आज के टाइम पर एक अलग लेवल पर चल रहा है और ये जो आज के टाइम पर दिखा रहे हैं ना, ये सारा इसका सारा शॉर्ट टाइम फ्रेम है। अगर यहाँ पर अगर चीज़ें नहीं बदली गई, कुछ स्टैटिस्टिक्स आगे का सोच कर नहीं दिखाया गया, तो चीज़ें आगे बदल जाएंगी। आपने एयर इंडिया का नाम सुना होगा, वैसे ही इंडियन रेलवेज का हाल हो सकता है, क्योंकि एयर इंडिया क्या हुआ, ऐसे ही यहाँ पर था, सरकार ने यहाँ पर इस प्रकार से उसको सही से यूज़ नहीं कर पाई। क्या हुआ, एक दिन यहाँ पर एयर इंडिया फेल मार गया, फिर उसके बाद एयर इंडिया को बेच दिया गया टाटा के पास।
ठीक है, यहाँ पे ये यहाँ पे बोला गया, क्लियर हुआ। फिर उसके बाद और क्या बोला गया कि भाई यहाँ पर क्लियर पॉलिसी नहीं है। सबसे बड़ा कंसर्न यहाँ पर ऑथर के थ्रू ये बोला गया कि भाई यहाँ पर एक आपको साफ पॉलिसी तो बना बतानी चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं। तो सरकार की साइड से कोई भी क्लियर पॉलिसी आपको देखने को नहीं मिलेगी, हाँ एग्जैक्टली क्या किया जा रहा है, कब यहाँ पर क्या क्या मेंशन किया जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे ये क्लियर हुआ। फिर उसके बाद और क्या बोला गया कि देखो जो यूनियन कैबिनेट है इन्होंने दिसंबर 2019 के अंदर एक अनाउंसमेंट किया। इन्होंने यहाँ पर अनाउंसमेंट ये किया कि जो इंडियन रेलवेज के अंदर जो रिक्रूटमेंट किया जाएगा, मतलब जो लोगों की जॉब दी जाएगी ग्रुप ए के अंदर, क्योंकि इंडियन रेलवेज के अंदर ग्रुप ए बी सी आपको देखने को मिलेगा। जो ग्रुप ए के अंदर जो जॉब्स आपको देखने को मिलती हैं वो अलग अलग कैटेगरीज के अंदर है। पाँच टेक्निकल कैटेगरी के अंदर है और तीन नॉन टेक्निकल कैटेगरी के अंदर है, मतलब ये आपको आठ जॉब्स देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, तो पांच टेक्निकल, तीन नॉन टेक्निकल। तो बोला गया कि भाई अब यहाँ पर ये जो जॉब्स के रिक्रूटमेंट होगा, जो भी हम लोग जॉब्स लेंगे वो यहाँ पर अभी तक सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन के थ्रू होता है, क्योंकि आपने पता होगा जो आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करो उसके अंदर यहाँ पर इंडियन रेलवेज की जॉब्स भी आती हैं, आईआरटीएस की जॉब्स अगर आप, आपको देखने को मिलती हैं। लेकिन यहाँ पे बोला अब जो रिक्रूटमेंट है, अब हम लोग सीएससी के बजाय क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर एक बॉडी बनाएंगे जिसका नाम होगा इंडियन रेलवेज मैनेजमेंट सर्विसेज। तो ऐसा अनाउंसमेंट 2019 के अंदर किया गया था कि आईआरएमएस होगा, इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विसेज, जो कि यहाँ पर इस प्रकार से रिक्रूटमेंट करेगा। दो साल हो चुके हैं सर, अभी तक यहाँ पर क्या हुआ इसके बारे में कोई चर्चा हुई नहीं थी। लेकिन अभी साल 2022 में जो फरवरी का मंथ निकला है, 9 फरवरी 2022 में क्या हुआ, आईआरएमएस के बारे में यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई कि हाँ भाई आईआरएमएस को हम लोग बनाएंगे, यानी वही इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विसेज को हम लोग बनाने वाले हैं। और यहाँ पर क्या होगा कि जैसे यहाँ पे ये बनेगा, ये अनाउंसमेंट कर चुके हैं कि देखो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो भी स्ट्रेंथ वगैरह है, जो भी लो की स्ट्रेंथ होगी वो यहाँ पर रिड्यूस होती हुई नजर आने वाली है। ठीक है, ये आप देख पाओगे। तो मतलब देखो लगातार ना इंडियन रेलवेज में जॉब्स कम होती हुई नजर आई हैं और आने वाले टाइम पर और भी बहुत सारी जॉब्स कम होने वाली है, ऐसा ऑथर का मेंशन आपको देखने को मिलेगा। उसके पीछे का एक और रीज़न है, वो है प्राइवेटाइजेशन। बहुत सारा रेलवे प्राइवेट में जा चुका है और बहुत सारा रेलवे आने वाले टाइम पर प्राइवेट में जाने वाला भी है, जॉब्स प्राइवेट में यहाँ पर चली जाएंगी। तो अगर हम लोग बात करें जैसे इंडियन रेलवेज है, तो अभी यहाँ पर इसके अंदर पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप आपको देखने को मिलेगी, जॉइंट वेंचर पार्टनरशिप देखने को मिलेगी, जहां पर प्राइवेटाइजेशन बहुत तगड़ा होगा। ट्रेन रनिंग, एसेट मेंटेनेंस और उसके बाद station management, project management, execution, production unit, medical services, ये सब प्राइवेट के हाथ में दे दी जाएगी, प्राइवेट सेक्टर के हाथ में दे दी जाएगी। जो लोग यहाँ पर काम करेंगे देन उसके बाद यहाँ पर उनकी एक प्राइवेट जॉब आपको ये देखने को मिलने वाली है। और बोला गया कि यहाँ पर पूरी तरह से हम लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो जॉब्स हैं वो रेगुलरली कम होती हुई नजर आने वाली हैं। ठीक है, ये यहाँ पर बताया जा रहा है। तो अभी हमने डिसाइड किया था, देखो कब डिसाइड किया था, जब 2019 में हमने डिसाइड किया था, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, एक सेकंड, मैंने भी आप लोगों को बताया ना, 2019 में कैबिनेट ने डिसाइड किया हम लोग एक आईआरएमएस बॉडी लेकर आएंगे जो कि यहाँ पर सब चीज़ें देखेगा। इस बॉडी के अंदर काफ़ी सारे लोग मिलकर काम करेंगे, ठीक है, जो अलग अलग से एग्जाम वगैरह देखेगा। लेकिन हो गया क्या, पहले अनाउंस किया गया था 2019 में कि 8000 लोगों को रिक्रूट किया जाएगा और अब कहानी आते आते 5000 कर दी गई। पहले बोला 8000 लोगों को हम लोग लाएंगे जॉब के अंदर, फिर उसके बाद अब यहाँ पर जब फाइनलाइजेशन का बात आया तो यहाँ पर 5000 लोगों को रिक्रूट करने के बारे में चर्चा कर रहे हैं, मतलब जॉब्स एकदम से कम हो गई।
और ये और भी जगह पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पर इंडियन रेलवेज के अंदर हो रही हैं, जो कि यहाँ पर ऑथर ने आई होप समझाई हैं और मैंने भी आप लोगों को काफ़ी अच्छे से समझाने की कोशिश कर दी है। जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो आप लोगों को पता चल चुकी हैं, इसको एक बार आप लोग रिव्यू खुद भी कर सकते हो, बट उसके अलावा आपको कोई काम का ऐसा मिलेगा नहीं। आपके पास पीडीएफ आ ही जाएगा टेलीग्राम पर, वहाँ से आप लोग इसको ज़रूर चेकआउट कर सकते हो। चलो आते हैं नेक्स्ट एडिटोरियल की तरफ। अगला एडिटोरियल बात करता है मैन ऑफ द मोमेंट के बारे में। यहाँ पर हुआ क्या है, देखो अभी यहाँ पर इलेक्शंस हुए और इलेक्शंस के दौरान पंजाब के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार आ चुकी है, ठीक है, बिल्कुल भी एक्सपेक्टेशन नहीं था। अगर हम लोग बात करें तो उधर कांग्रेस, बीजेपी, इन सबको पछाड़ने के बाद एक नई सरकार बन चुकी है आम आदमी पार्टी की, कहाँ पर, पंजाब के अंदर। अब क्या हुआ, सरकार बनने के बाद जो यहाँ पर भगवंत सिंह मान है, ठीक है, इन्होंने अभी शपथ ली है वेडनेसडे में और ये 28वें चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं पंजाब के, ठीक है, 28 चीफ मिनिस्टर बने हैं और 48 की उम्र है इनकी। यहाँ पर आगे मेंशन आपको देखने को मिलेगा 48 साल की उम्र में। तो अगर हम लोग चीफ मिनिस्टर के पद के पर्सपेक्टिव से देखें तो अट्ठा-, 48 साल थोड़ी सी कम उम्र, मतलब एक कम एज के अंदर इनको एक अच्छा पद यहाँ पर मिला है, तो एक ग्रेट अचीवमेंट इनके लिए देखने को मिलेगा। हालांकि एज बहुत ज़्यादा है, लेकिन चीफ मिनिस्टर के पद के पर्सपेक्टिव से देखें तो आपको ये चीज़ देखने को मिल जाती है, ठीक है, ये क्लियर हुआ। देन उसके बाद अगर हम लोग बात करें, जैसे ये यहाँ पर ये चीफ मिनिस्टर बने, इन्होंने यहाँ पर ओथ वगैरह ली, शपथ वगैरह ली, तो यहाँ पर इन्होंने काफ़ी सारे स्लोगन्स भी मार दिए। तीन स्लोगन्स मारे, इंकलाब जिंदाबाद, उसके बाद यहाँ पर सत श्री, अ, क-, अ, अकल करके यहाँ पर मारा, उसके बाद यहाँ पर भारत माता की जय, कुछ इस प्रकार से यहाँ पर स्लोगन्स मारे गए, यानी दिखा रहे थे रीजनलिज्म और नेशनलिस्ट की तरफ यहाँ पर इनका एक बहुत बड़ा झुकाव आपको देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद अगर हम लोग बात करें जो ये आम आदमी पार्टी है, आम आदमी पार्टी की बात करें तो ये कैसे जीते, यहाँ पर इनको 117 सीट में से नब-, बानवे सीट यहाँ पर मिल चुकी हैं, 92 सीट्स को यहाँ पर जीत चुके हैं। पंजाब के अंदर एक नया आप कह सकते हो ये, अ, पा-, पॉलिटिकल पार्टी देखने को मिली है। उसके बाद और बोला गया कि देखो ये जो अभी चीफ मिनिस्टर बने हैं ये कॉमेडियन थे, अब कॉमेडियन के बाद यहाँ पर अब यहाँ पर एक पॉलिटिशियन बनकर निकले हैं। अब क्या है, देखो एक चीज़ और मेंशन की गई है इस आर्टिकल के अंदर, वो यह है कि अगर हम लोग इसको एक तरीके से देखें तो आम आदमी पार्टी के ऊपर अब ये चीज़ें आ जाती हैं कि आम आदमी पार्टी किस प्रकार से पंजाब को हैंडल करती है, ठीक है, पंजाब को किस प्रकार से यहाँ पर, क्योंकि आप देख पाओगे पिछले काफ़ी सालों से, छः सात सालों से आप देख पाओगे दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार चल रही है। तो अभी यहाँ पर पंजाब से क्या करके दिखाते हैं ये लोग, अगर पंजाब में भी काफ़ी सक्सेसफुल होते हैं तो आम आदमी पार्टी एक देश के लिए पार्टी बन जाएगी जो लड़ती हुई नजर आएगी। देखो आज के टाइम पर करंट सिनेरियो में बात करें तो बीजेपी से लड़ने वाली कोई भी, बीजेपी के अपोजिट में कोई पार्टी ऐसी देखने को मिलेगी नहीं बीजेपी के टक्कर की। तो उसके बाद यहाँ पर हम लोग देख पाएंगे कि जो आम आदमी पार्टी है वो यहाँ पर एक पार्टी ऐसी खड़ी होती हुई नजर आएगी। इन्होंने दिल्ली में काम किया, अगर पंजाब के अंदर भी काम करते हैं फिर उसके बाद और भी स्टेट्स के अंदर ये पार्टी आएंगी, और भी स्टेट्स के अंदर पार्टी आएगी, तो आने वाले टाइम पर पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर ये पार्टी एक बीजेपी को टक्कर देने वाली पार्टी बनकर आए, स्टेट सॉरी कंट्री के लेवल पर पार्टी बनकर आए। तो ये चीज़ यहाँ पर डिपेंड करेंगी कि किस प्रकार से काम किया जाता है इनके थ्रू पंजाब के अंदर। आई होप आप लोग को यहाँ पर ये क्लियर हो चुका है, ठीक है। तो ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, तो छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप लोग क्लियर हो चुकी।